हेलो गाइस, हम लोग आज देख रहे हैं जो पूर्व मध्यकाल है उसमें से आपके जो दक्षिण भारत के जो वंश थे, जैसे हम देखते हैं कि कौन कौन से वंश हुए, जो आपके चेर वंश, चोल वंश है ना, और आपके जो पांड्य वंश, ये तीन दक्षिण भारत के बड़े बड़े वंश हुए हैं। तो इनसे हम क्वेश्चन पुटअप करेंगे। जो आपके चोल वंश है, चोल वंश आपके दो बार आते हैं, अभी आ रहे हैं। इसके बाद जब आप देखेंगे राष्ट्रकूट आते हैं, आपके चालुक्य आते हैं, है ना, और आपके तो वहाँ पर भी हम चोल को साम्राज्य पढ़ेंगे, क्योंकि चोल का विस्तार वहाँ पर भी होता है और यहाँ पर भी थोड़ा सा पार्ट में है। ठीक है, तो क्वेश्चन पुटअप करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है, बादामी के दुर्ग का निर्माण करवाने वाला तथा बादामी को राजधानी बनाने का श्रेय किस चालुक्य शासक को जाता है? तो पुलिकेशन प्रथम। किस चालुक्य शासक ने थानेश्वर व कन्नौज के महान शासक हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर परास्त किया था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पुलिकेशन द्वितीय ने हराया था हर्षवर्धन को। चालुक्य पल्लव संघर्ष दौरान किसने पुलिकेशन द्वितीय की हत्या कर वातापी पर कब्जा कर लिया तथा वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी? ये की थी नरसिंह वर्मन प्रथम ने। किस चालुक्य शासक ने चेर, चोर, पांड्य को हराया? देखिए तीनों को हराया, चालुक्य शासक था ये, जिस कारण उसे तीनों समुद्र यानी बंगाली खाड़ी, हिंद महासागर व अरब सागर का स्वामी कहा जाता है। तो ये कहा जाता है विक्रमादित्य प्रथम कहा जाता है। ये कौन सा चालुक्य शासक था? श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन था? ये था आपका राजेंद्र प्रथम। जो राजेंद्र प्रथम था ना, ये आपका श्रीलंका पर लगभग पचास साल तक के लिए कब्जा किए रहा, समझ लीजिए। इसके बाद आते हैं आगे, पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ये राष्ट्रकूटों ने करवाया था। जो एलोरा का विश्वविख्यात मंदिर है, आप देखेंगे ये जो मंदिर निर्माण किया गया है, ये किया गया है पता है, पूरे एक आपका एक पहाड़ी थी, उसे ऊपर से काट काट के काट काट के फिर इसका निर्माण किया गया है। ऊपर समझ लीजिए काटा गया है और ये एक शिव मंदिर बनाया गया है। ठीक है, तं, किसने तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था? यह करवाया था आपका राजा राज प्रथम ने। चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन था? तो ये पुलकेशन प्रथम था। कौन सा शहर चोलों चोल राजाओं की राजधानी था? तो तंजावुर जो था आपकी चोल की राजधानी थी। पांड्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो पांड्य की जो राजधानी थी वो थी आपकी मदुरै। राष्ट्रकूट साम्राज्य संस्थापक कौन था? तो राष्ट्रकूट का संस्थापक जो था दंती दुर्ग था। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो चालुक्य ने करवाया था। पल्लवों के एक काश्मीर रथ मिलने का स्थान है महाबलीपुरम। मतलब जो पल्लवों ने आपके रथ बनवाए हैं चट्टानों काट काट कर, वो आपके महाबलीपुरम में मिलते हैं। ठीक है, होयसल की राजधानी का नाम क्या है? द्वार समुद्र होयसल की राजधानी थी।
महाबलीपुरम जो एक मुख्य नगर है वह कला में किस शासकों को रुचि दर्शाता है? ये पल्लवों की कला है, ठीक है। जो आपको महाबलीपुरम के मंदिर हैं ये सब चट्टानों काट कर बनाए गए हैं। यादव सम्राट की राजधानी कहाँ थी? ये नहीं पूछा जाता क्वेश्चन। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण दिया? तो शैव धर्म। जो चोल थे वो शैव थे। चोल धर्म मतलब चोल सम्राट से ही शिव की नर्तकी मतलब मूर्ति मिलती जिसे हम अर्धनारीश्वर मूर्ति बोलते हैं, ठीक है। प्रथम भारतीय शासक कौन था जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की? तो राजा राज प्रथम था। ये भी चोल वंश का ही था। किस शासक के पास शक्तिशाली नौसेना थी? तो चोल, चोल ने ही लगभग आपका इंडोनेशिया तक कब्जा कर रखा था। भगवान नटराज की प्रसिद्ध मूर्ति जिसमें भरतनाट्यम शिल्प कला है कहाँ पर स्थित है? चिता चिदम्बरम में। ये जो नटराज की मूर्ति शिव की मूर्ति है और ये जो है आपके चोल वंश की कला शैली को दर्शाती है। आगे आते हैं, राष्ट्रकूटों को किस राष्ट्रकूटों को किसने उखाड़ फेंका था? तो तैलप सेकंड जो थे आपके द्वितीय थे, इन्होंने राष्ट्रकूटों को उखाड़ फेंका था। प्रशासन के क्षेत्र में चोल राजवंश का मुख्य योगदान क्या था? तो स्थानीय स्वशासन जो था ये चोल की ही then है। देखिए स्थानीय स्वशासन है, वैसे तो आपका वैदिक काल में था, लेकिन यहाँ पर बड़े रूप में आता है। और जो आपका फिर आपका जब आपके अंग्रेज आते हैं वो भी आपके स्थानीय स्वशासन को महत्व देते हैं। जो लॉर्ड कैनिंग है स्थानीय स्वशासन के जनक माने जाते हैं। एलोरा के प्रसिद्ध केदारनाथ मंदिर निर्माण किसने करवाया था? ये कृष्ण प्रथम ने करवाया था। किसने कन्नड़ काव्य को की प्राचीनतम कृति कवि राजमार्ग की रचना की थी? तो अमोघ वर्ष ने की थी। किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति काल माना जाता है? तो जो कन्नड़ साहित्य है ये आपका राष्ट्रकूट वंश के समय अधिक उपज होता है। मंदिर स्थापत्य कला की द्रविड़ शैली का आरंभ किस राजवंश के समय हुआ था? तो मंदिर स्थापत्य कला की जो द्रविड़ शैली है, द्रविड़ शैली आपकी साउथ इंडिया की है, नागर शैली आपकी उत्तर भारत की है और बेसर शैली आपकी मध्य भारत की है। तो जो द्रविड़ शैली है ये आपकी पल्लव के समय विकसित ज़्यादा हुई थी। चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किसने किया था? ये नहीं पूछता है, ठीक है। चोल काल में नौसेना का सर्वाधिक विकास किसके समय हुआ था? राजेंद्र प्रथम के द्वारा हुआ था। राजेंद्र चोल द्वारा किए गए बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था? तो महिपाल प्रथम था। वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्णतः स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमारी के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया? तो कुलोतोंग प्रथम था। चोल शासक की राजधानी तंजौर बनाने वाला कौन सा शासक था? तो विजयालय ने चोल साम्राज्य की राजधानी तंजौर बनाई थी। चोल साम्राज्य का महानतम शासक कौन हुआ? ये आपका विजयालय था। विजयालय है, राजेंद्र चोल है, राजेंद्र है, ये सब इसके क्या है, महा मतलब फेमस शासक हुए हैं। भारत महाभारत तथा भारत वेणवा नाम से तमिल में किसने अनुवाद किया था? मतलब महाभारत का जो है भारत वेणवा नाम से तमिल में अनुवाद किया था, पेरुंदवेनार ने किया था। पूछा नहीं गया है, इंग्लिश से पूछा जा चुका है। पल्लवों की राजभाषा क्या थी? पल्लवों की राजभाषा क्या थी? संस्कृत थी।
चोल काल में सोने से क्या कहलाते थे? कुलंजू कहलाते थे। एलोरा गुफा थर्टी फोर कब बनवाया गया था? ये ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं पूछेगा। अजंता एलोरा गुफाएं कहाँ पर है आपको बताना चाहिए, महाराष्ट्र में है, ठीक है, ये पूछी गई है। अजंता एलोरा गुफा किस धर्म से संबंधित है ये पूछी गई है, तो जैन, बौद्ध और हिंदू धर्म से संबंधित है। तीन मुख वाली ब्रह्मा, विष्णु, महेश की मूर्ति जो है त्रिमूर्ति नाम जानी जाती है, ये कहाँ पर मिलती है? ये आपको एलिफेंटा गुफा में मिलती है। एलिफेंटा जो गुफा है आपकी ये महाराष्ट्र में है, ठीक। होयसल स्मारक जो पाए जाते हैं आपके हेलीवड और बेलूर में पाए जाते हैं, यानी कर्नाटक में पाए जाते हैं। चोल द्वारा किसके साथ घनिष्ठ राजनीति और वैवाहिक संबंध स्थापित किए गए? तो वेगी के वेगी के चालुक्यों द्वारा, ठीक है, इन्होंने अपने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवकृत प्रिया है, मतलब चतुर्भुज दिखाई गई आकृति जो है। नटराज की मूर्ति आप गोल गोल देखेंगे बनी हुई है, डांस करती हुई। बारहवीं सदी में राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख किस राज्य में मिलते हैं? तो ये मिलते हैं हमें कर्नाटक में मिलते हैं। दक्षिण भारत का तक्कोलम का युद्ध हुआ था चोल और राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ था, काफ़ी महत्वपूर्ण युद्ध था। एलोरा की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? अजंता और एलोरा की जो गुफाएं वो आपका राष्ट्रकूटों ने करवाया था, ठीक है। तो कई शासकों ने करवाया है, कई वंशों ने करवाया है। गुप्त काल के बाद इनका निर्माण प्रारंभ हो गया था, लेकिन अधिकतर जो योगदान दिया है वो राष्ट्रकूटों ने इसमें योगदान दिया था। द्रविड़ शैली के मंदिर में गोपुरम का तात्पर्य क्या है? गोपुरम आपका क्या होता है द्रविड़ शैली में? जो तोरण होता है, तोरण के ऊपर बने अलंकृत बहुमंजिला भवन, जैसे आपका देखेंगे जो आपका ये तोरण होता है, या देखेंगे जो तोरण होता है, मंदिर बन गया ये आपका, मंदिर के ऊपर जो तोरण होता है, तोरण के समय तोरण के ऊपर जो आपका बनाया जाता है आपका, जहाँ पर झंडा लगाते हैं, तो उसे हम क्या नाम है, गोपुरम बोलते हैं, ठीक है। एलोरा में गुफाओं व शैलकृत मंदिर का संबंध केवल किससे है? ये हम बता चुके हैं अभी आपको, जो अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं वो हिंदू, बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित हैं। चोल प्रशासन की विशेषता क्या थी? तो चोल प्रशासन की जो विशेषता थी वो थी आपकी ग्राम स्वायत्त, यानी आपका स्थानीय स्वशासन। चोल का राज किस राज्य में फैला हुआ था? तो चोल राज्य तो वह कोरोमंडल, दक्कन के कुछ भाग फैला था। कोरोमंडल क्षेत्र आपका कहाँ पर है आपका? ये आपका आएगा, ये कोरोमंडल था, ठीक है। आगे क्वेश्चन कहता है चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात कौन सी हुई है? नटराज की शिव मूर्ति जो है सबसे विख्यात है। चोल युग प्रसिद्ध था किसके लिए? ग्रामीण सभाओं के लिए प्रसिद्ध था। किस राष्ट्रकूट शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना की थी? तो कृष्ण तृतीय ने की थी। ये क्वेश्चन आया नहीं है कभी। संगम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो कौन था आपका? ये विरूपाक्ष द्वितीय था। संगम वंश वही है आपका जो आपका मोहम्मद बिन तुगलक के समय तेरह सौ छत्तीस में स्थापित होता है, हरिहर बुक्का स्थापित करते हैं। तुलु वंश का संस्थापक कौन था? और ये आपका तुलु सालुव, तुलु और अरविडु तीन पार्ट में डिवाइड था। तो तुलु वंश जो संस्थापक था वो आपका वीर नरसिंह था। तुलु शासक कृष्णदेव राय को किस कृति में सबसे शक्तिशाली राजा बताया गया है? तो बाबरनामा, जब बाबर यहाँ पर आते हैं तो अपनी कृति में, बाबरनामा में बताते हैं कि सबसे सबसे शक्तिशाली जो शासक था वो वर्तमान का, यानी उस समय का कृष्णदेव राय था। तुलु वंश का शासक था ये, ठीक है। किस बंदर, किस बादशाह को दक्कन का नीरो कहा जाता है? तो हुमायूं शाह को कहा जाता है। अयंकर व्यवस्था किस प्रशासन से जुड़ी है? यह आपकी ग्रामीण व्यवस्था से जुड़ी हुई थी। चांद बीबी किसकी पुत्री थी? तो चांद बीबी जो थी आपकी हुसैन निजाम शाह की पुत्री थी। ये पूछा नहीं गया है। चांद बीबी का विवाह किसके साथ हुआ था ये भी नहीं पूछा जाता है। गोलाकुंड राज की स्थापना किसने की थी? ये इंपॉर्टेंट है। तो कुतुब अली शाह ने गोलाकुंड की स्थापना की थी। मालवा स्थित बाज बहादुर तथा रानी रूपमती का महल किसने बनवाया था? ये भी नहीं इंपॉर्टेंट है। सोनार की बेटी का युद्ध किसके बीच युद्ध, किसके बीच युद्ध को कहा गया है? तो फिरोज शाह और देव राय के बीच जो युद्ध हुआ था उसे कहा गया है सोनार की बेटी का युद्ध, ठीक है। तो इस मतलब क्विज में आपके इतने ही क्वेश्चन रखते हैं जो आपको दक्षिण भारत था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कुछ। इसके बाद हम आगे बात करेंगे सल्तनत काल की। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.